दोस्तों, अगर आप Pradhan mantri awas yojana के लिए अप्लाई किए हैं और आपका अभी तक Pradhanmantri awas yojana के लिस्ट में नाम ऐड नहीं हुआ है तो दोस्तों आपका ये भी हो सकता है कि आपका फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया है और आपका नाम को रिजेक्ट लिस्ट में ऐड कर दिया गया है।
तो दोस्तों
तो आज हम लोग सीखने वाले हैं कि Pradhanmantri awas yojana के रिजेक्ट लिस्ट को आप अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा, तभी दोस्तों आपको समझ में आएगा। और दोस्तों इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए आए तो इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों Pradhanmantri awas yojana के रिजेक्ट लिस्ट को निकालने के लिए आपको इस पेज पर आना होगा, Pradhanmantri awas yojana के ऑफिशियल पेज पर। तो दोस्तों इस पेज का लिंक मेरा वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा, वहां पर दोस्तों आप क्लिक करके इस पेज पर आ जाएं। इस पेज पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा थ्री लाइन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको आवास शॉप वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। आवास शॉप वाला ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर रिपोर्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप रिपोर्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जी I S report. तो दोस्तों आपको इस सेक्शन पर आने के बाद पहला नंबर पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा scheme with and infection level with status of mobile data.
इसका
तो दोस्तों आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपके पास इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको Pradhanmantri awas yojana gramin सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पर आपको ऑल सिलेक्ट रहने देना है। और इसके बाद आप नीचे देख सकते हैं ऑल स्टेट, यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आप अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लें। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन स्टेट। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आप अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लें। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे मिल जाएगा सिलेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ पर आप अपना ब्लॉक को सिलेक्ट कर लें। ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे मिल जाएगा सिलेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आप अपना ग्राम पंचायत को सिलेक्ट कर लें। ग्राम पंचायत को सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे मिल जाएगा एक ऑप्शन सिलेक्ट इमेज स्टेटस। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में रिजेक्ट। तो दोस्तों आपको रिजेक्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप रिजेक्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कैप्चर कोड। तो दोस्तों इस कैप्चर कोड में माइनस प्लस जो भी रहेगा यहाँ पर आपको सॉल्व करके इस बॉक्स पर आपको सॉल्व कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करने के बाद दोस्तों आपको नीचे सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आप नीचे में देख सकते हैं यहाँ पर लिस्ट निकल कर आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया है। इस रजिस्ट्रेशन नंबर से आप पता कर सकते हैं कि आपका रिजेक्ट हुआ है कि नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन स्टेटस रिजेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर सभी लाभार्थियों का दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजेक्ट हो चुका है। ये ये दोस्तों Rejected list है। अगर दोस्तों इस लिस्ट को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड पीडीएफ। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके इसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको चेक करना है कि आपका इसमें नाम है कि नहीं, तो दोस्तों आप इस रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी कर ले। यहाँ पर आप कॉपी कर ले और कॉपी करने के बाद आपको सबसे ऊपर आ जाना है। यहाँ पर आपको थ्री लाइन वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेक होल्डर, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा I A Y P M A Y G beneficiary, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर को पेस्ट कर देना है और नीचे सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर लाभार्थी का पूरा डिटेल्स आ जाएगा। इसका नाम क्या है, इसका पंचायत कहाँ है, इसका विलेज कहाँ है, यहाँ से आप पूरा डिटेल्स चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इस तरह से Rejected list को चेक कर सकते हैं और इसमें आपका नाम को रिजेक्ट किया है या नहीं किया है, इसको आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप सभी लोगों को पता चल गया है कि आपको Rejected list को कैसे निकालना है अपने मोबाइल फ़ोन में और कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दे और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।